Question number one part one है हमारे पास। आर गिवन है एट सेंटीमीटर और एल है हमारे पास फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो हमने कैलकुलेट करना है थीटा। तो इसका रिलेशन हमारे पास होता है L is equal to R theta. तो थीटा हमने फाइंड करना है तो आर आके एल के साथ डिवाइड हो जाएगा। So theta equals to L by R. Given values put करेंगे तो हमारे पास थीटा आ जाएगा वन पॉइंट एट एट। एक बात आपने याद रखनी है इस एक्सरसाइज में, जब आपने थीटा फाइंड करना है तो थीटा हम फाइंड करेंगे डी एम एस में। जब थीटा की वैल्यू फाइंड करने के लिए आएगी आपके पास तो that must be in D M S form, degree minute and second form. So theta हमारे पास आ जाएगा वन पॉइंट एट एट। तो इसको डी एम एस में कन्वर्ट करने के लिए one eighty over pi. Exercise 7.1 में आपने पढ़ा था कि डेसिमल से डी एम एस में कन्वर्ट करने के लिए या डिग्री कन्वर्ट करने के लिए one eighty over pi. So pi की वैल्यू हमारे पास होती है थ्री पॉइंट वन फोर। डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा fifty seven point three two. So जो थीटा की वैल्यू हमारे पास आएगी उसको मल्टीप्लाई करेंगे fifty seven point three two के साथ, हमारे पास आ जाएगा one zero seven point seven six. So decimal से पहले जो हमारे पास होगा that is in degree, one zero seven degree plus, अब डेसिमल के बाद जो भी टर्म होगी उसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगी मिनट में point seven six multiply by sixty is equal to forty five point six zero. ठीक है जी, तो ये हो जाएगा theta is equal to one zero seven degree and forty five minute. अब पॉइंट सिक्स जीरो था तो इसको अभी सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा thirty six second. So first part में हमने थीटा फाइंड करना था, तो जब थीटा फाइंड करने के लिए आएगा तो उसको हम फाइंड करेंगे डी एम एस फॉर्म में। जब थीटा की वैल्यू में गिवन होगी तो उसको अगर वो डी एम एस में गिवन है या डिग्री में गिवन तो हमने उसको कन्वर्ट करना होगा डेसिमल में। ये पार्ट नंबर वन। अब देखते हैं जी पार्ट नंबर टू का solution. So part number two हमारे पास है जिसमें थीटा में गिवन है thirty five degree and radius is twenty centimetre. तो यहाँ पे हमने length of the arc L find करनी है। तो चूँकि थीटा हमारे पास डिग्री में गिवन है तो जब थीटा गिवन होगा डिग्री में तो हमने उसको कन्वर्ट करना होगा डेसिमल में। इस एक्सरसाइज में यही मेन इसका आइडिया है कि जब भी आपको थीटा फाइंड करना होगा तो फाइंड करेंगे डी एम एस में, और जब थीटा गिवन होगा अगर वो डिग्री में है तो आपने उसको डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो डिग्री से डेसिमल में जाने के लिए हम क्या करेंगे, pi by one eighty. So pi की value three point one four divided by one eighty हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू। तो जो थीटा की वैल्यू है थर्टी फाइव उसको मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू से, हमारे पास थीटा आ जाएगा डेसिमल में that is zero point six one. So ये थीटा की वैल्यू हम यूज़ करेंगे फार्मूले में which is L is equal to R theta. तो थीटा की वैल्यू हमने फाइंड किया zero point six one and R हमारे पास गिवन था ट्वेंटी। मल्टीप्लाई करेंगे तो लेंथ हमारे पास आ जाएगी twelve point two one. So third part है हमारे पास, इसमें हमें गिवन है जी L eleven millimetre and theta is thirty seven degree forty eight second. तो आपको बताया था जब भी थीटा हमें गिवन होगा तो हमने उसको कन्वर्ट करना है डेसिमल फॉर्म में। सो थर्टी सेवन तो डिग्री में हो जाएगा और फोर्टी एट सेकेंड है, सेकंड को हम कन्वर्ट करेंगे डिग्री में तो फोर्टी एट को डिवाइड करेंगे थ्री सिक्स डबल ज़ीरो। चूँकि सेकंड है तो सेकंड को कन्वर्ट करेंगे मिनट में तो सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे, और देन मिनट से जब हम जाएंगे सेकंड में तो फिर भी सिक्सटी से डिवाइड करेंगे। So sixty forty eight over sixty multiply by sixty equals to forty eight by three six double zero. तो फोर्टी एट को थ्री सिक्स डबल जीरो से डिवाइड किया, हमारे पास आंसर आ जाएगा zero point zero one. So theta हमारे पास आ जाएगा thirty seven point zero one multiply by pi by one eighty. ये डिग्री में है तो इसको हम कन्वर्ट करेंगे रेडियन में, थीटा हो जाएगा हमारे पास ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर। अब रेडियस के लिए हमारे पास L is equal to R theta formula होगा, रीअरेंज करेंगे तो रेडियस हमारे पास आ जाएगा एल बाई थीटा। कैलकुलेशन के बाद हमारे पास आर की वैल्यू आ जाएगी फोर्टीन पॉइंट एट सिक्स। इसी तरीके से बाकी पार्ट्स भी होंगे तो आपने उनको सॉल्व कर लेना है।